हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के बीटेक कोर्स के बारे में बताऊंगा। चाहे जितने भी उसके ब्रांचेस हो गए, प्रोग्राम्स हो गए इंजीनियरिंग के अंदर, सारी चीज़ें बताऊंगा डिटेल में। फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे, स्कॉलरशिप्स के बारे में बात करेंगे और Review भी दूंगा। और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस वीडियो को अभी लेकर आना, क्योंकि इसका जो स्कॉलरशिप का जो एग्ज़ाम है वो उसका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी तक ही लास्ट डेट है, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जैन। तो यार देखो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अभी ये वीडियो लेकर आना। सब कुछ बताऊंगा तभी तो आप सोचोगे कि हमें क्या करना है आगे। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डिसिप्लिन्स और कोर्सेज की बात करें तो देखो इतने सारे कोर्सेज हैं यहाँ पर इस यूनिवर्सिटी के अंदर, बट हम यहाँ पर सिर्फ इंजीनियरिंग की बात करेंगे आज के इस वीडियो में। यहाँ ऊपर देख सकते हो फ़ी एंड स्कॉलरशिप, तो सबसे पहले मैं आपको वही समझा देता हूँ, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहाँ पर बीटेक के प्रोग्राम्स और ब्रांचेस देखो, यहाँ पर नॉर्मल बीटेक है, बीटेक ऑनर्स में भी है। और ब्रांचेस की बात करें तो देखो सीएस में इतने सारे ब्रांचेस हैं, सीएस फिर data science, CS data science, CS AI, CS AI and data engineering, CSE software product engineering, big data analytics, मतलब काफ़ी सारे हैं। और भी देख सकते हो नीचे, मैं नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेता हूँ। देखो आप यहाँ पे अच्छे से स्टॉप करके ये सारी ब्रांचेस देख सकते हो। और अगर आपको सीएस नहीं करनी, मतलब कोई और ब्रांचेस देखनी है तो वो भी ये देख दिखा देता हूँ मैं आपको। देखो electronics and communication, normal CSC, IT, mechanical, इधर राइट साइड में देखो civil, electrical, triple E, biotech, तो बहुत सारी यहाँ पर ब्रांचेस देखने के लिए मिलती हैं आपको। अब बीटेक के ही कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हैं जिनका टाई अप्स है इंडस्ट्री के साथ, देख सकते हो बीटेक टाई अप विथ इंटेल। और यहाँ पर देख सकते हो टू प्लस टू का इंटरनेशनल क्रेडिट ट्रांसफर ऑप्शन भी है, ये मैं आपको समझा देता हूँ, फिर हम फीस और उसके बारे में, स्कॉलरशिप के बारे में बात करेंगे। जैसे कि फोर ईयर का बीटेक है तो दो साल आप यहाँ से करोगे LPU से, और दो साल आप बाहर के यूनिवर्सिटी से करोगे, और आपकी जो डिग्री होगी वो भी बाहर की होगी। तो हम आगे जानेंगे डिटेल में और भी सब कुछ। देखो अब हम यहाँ पर स्कॉलरशिप समझते हैं, और स्कॉलरशिप जो है यार कई सारे मतलब कि कैटेगरीज में मिलती हैं, सिर्फ ऐसा नहीं है कि किसी एक को मिलेगी। सबसे पहले जो है स्कॉलरशिप की कैटेगरी की बात करें तो आपके एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशंस, यानी कि जो आपने ट्वेल्थ किया है, अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हो या फिर आपने ट्वेल्थ किया है, मतलब जो भी है, जो आपकी लास्ट क्वालिफिकेशन है उसके बेसिस पर भी आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। नेशनल लेवल एंट्रेंस एग्जाम जैसे कि सी यू ई टी हो गया, बट बीटेक की बात हो रही है तो यहाँ पर जेई मेंस हो गया, तो उसके रैंक और उसके परसेंटाइल के बेसिस पर भी आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। और यहाँ पर देख सकते हो कल्चरल में परफॉर्मेंस या फिर को करिकुलर एक्टिविटीज़ में उसके बेसिस पर भी मिलेगी यार। और आपको बहुत सारे यहाँ पर स्कॉलरशिप देखने के लिए मिलते हैं। और यहाँ पर जो स्कॉलरशिप परसेंटेज है वो टेबल्स एंड ब्रैकेट्स में डिवाइडेड है, वो मैं आगे आपको फीस कैलकुलेट करके बताऊंगा कि किस किस ब्रांच की या किस को में कितनी ज़्यादा आपकी मतलब फ़ीस कम होगी और कितनी फ़ीस आपको लगेगी। मैं आपको सब डिटेल में आगे बताऊंगा कैलकुलेट करके। बस आपको ध्यान देना है कि आप कौन से ब्रैकेट में आते हो, क्योंकि देखो यहाँ पर ब्रैकेट वन को देख सकते हो, सबसे ज़्यादा स्कॉलरशिप यहाँ मिलेगी। देखो किसी भी टेबल में ब्रैकेट वन को देख सकते हो, यहाँ फेज़ वन में ट्वेंटी है, फिर थर्टी परसेंट है, फोर्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट है। तो ब्रैकेट वन वाले को सबसे ज़्यादा स्कॉलरशिप मिलेगी, वैसे मिलेगी सबको, मतलब ब्रैकेट टू ब्रैकेट थ्री को भी। अब आप देखो आप कौन से ब्रैकेट में लाई करते हो, मैं आपको समझा देता हूँ। सो यहाँ पर ब्रैकेट वन में वही आते हैं जिनकी जो क्वालिफिकेशन है लास्ट, जैसे कि जो बीटेक के लिए कर रहे हैं तो ट्वेल्थ की क्वालिफिकेशन यहाँ देखी जाएगी, उनकी 95% या उससे ज़्यादा होनी चाहिए, वो ब्रैकेट्स वन में आएंगे। और वही बात करें ब्रैकेट टू स्टूडेंट्स के लिए तो उनकी 90 से लेकर 94.99% के बीच में अगर है ट्वेल्थ के नंबर मार्क्स तो आप इस ब्रैकेट टू में लाई करते हो। मैं आपको फीस जब बताऊंगा फिर कैलकुलेट करके बताऊंगा कि आपको कितनी फीस लगेगी, फिर आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। और ब्रैकेट थ्री की बात करें तो वो 80 टू 89.99% जो आप लाएंगे तो उसके ऊपर लाई करते हैं स्टूडेंट्स। और सिर्फ इन्हीं के बेसिस पर नहीं, और भी बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके बेसिस पर आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। वैसे इस पर एक बार और वीडियो मैं लेकर आ चुका हूँ, बट एक बार और आपको अच्छे से डिटेल में बीटेक के लिए बता रहा हूँ यहाँ। और सपोज कोई लेटरल एंट्री ले रहा है बीटेक में तो उनका जो है ना diploma के क्वालिफिकेशन देख सकते हो, लास्ट लाइन पढ़ो, diploma के क्वालिफिकेशंस पे आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। अब यहाँ पर देखो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, मैं इसीलिए ये वीडियो अभी लेकर आ रहा हूँ। LPU NEST, ये जो है ना LPU में जैसे 2024 एडमिशन के लिए स्कॉलरशिप टेस्ट है, अगर आप इसको लेते हो तो आपको एक्स्ट्रा स्कॉलरशिप मिलेगी। और इसकी जो डेट है ना वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी तक एक्सटेंड हुई है, मतलब एक्सपायर हो गई थी डेट, बट फिर से यहाँ पर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी तक इसकी Last Date Extended हुई है। तो आप जब भी ये वीडियो देख रहे हो जाकर अप्लाई करो, और अप्लाई मेरे लिंक से करोगे जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो आपको फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिलेगा रजिस्ट्रेशन करते टाइम। तो ये जरूर ध्यान देना, अगर आप नॉर्मली अप्लाई करोगे तो आपको यार हंड्रेड परसेंट पेमेंट करनी पड़ेगी, बट मेरे लिंक या कूपन जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ से अगर आप करते हो तो आपको फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिलेगा। बाकी और भी चीज़ें समझा देता हूँ। अब यहाँ पर जो है नेशनल लेवल एग्जाम्स के, के बेसिस पे भी आपको स्कॉलरशिप मिलेगा। हम यहाँ पर बीटेक की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हो जेई मेंस ही दोगे आप, क्योंकि सीयूईटी भी बहुत से स्टूडेंट देंगे तो उसके बेसिस पर भी आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। अब जैसा कि मैंने बताया कि सिर्फ क्वालिफिकेशंस के बेसिस पर ही नहीं, और भी ऐसे अदर फैक्टर्स हैं जिन पे आपको स्कॉलरशिप मिलेगी, तो आप यहाँ पर देख सकते हो अच्छे से स्टॉप करके। और यहाँ पर ये ऐड होंगे, जैसे कि आपके अगर आप ब्रैकेट वन में आते हो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल रहा है, तो साथ में ये अगर इसका कुछ मिल रहा है तो इसका भी मतलब ऐड होगा उसके साथ, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है ये। देखो यार अब हम फीस बता देते हैं, मतलब कि स्कॉलरशिप लगाने के बाद। तो ये देखो ये जो ऊपर की दो ब्रांचेज हैं इनमें मतलब फीस काफ़ी हाई है, जितने भी आगे बताता जाऊंगा उनकी फीस कम देखने के लिए होती जाएगी। पहले इनकी देख लेते हैं। C S A I and data engineering की बात करें तो पर सेमेस्टर जो प्रोग्राम फीस है इसके अंदर सब कुछ इंक्लूडेड है, वो टू लाख है। और यहाँ पर देख सकते हो ट्वेंटी परसेंट स्कॉलरशिप लगा इस पर लगेगी, मतलब वन लाख सिक्सटी थाउजेंड हो जाएगा पर सेमेस्टर, फिर वन सेवेंटी, वन एटी। तो ये देखो ये इनका मतलब कि देख सकते हो, आगे की ब्रांचेस देखने पर और क्लियर हो। अब यहाँ पर देखो अदर ब्रांचेज इनकी फीस कम है, उनकी टू लाख थी पर सेमेस्टर, यहाँ पे वन लाख फोर्टी थाउजेंड है इस ब्रांच की। और ये वही ब्रांच है जिसके अंदर टू ईयर, यहाँ पे टू ईयर फॉरेन वाला है, देख सकते हो two plus two international credit, इसमें नाइन्टी एट थाउजेंड आपकी लगेगी पर सेमेस्टर आप अगर आप ब्रैकेट वन में आते हो। जैसा कि देख सकते हो twenty five percent, twenty percent.
डेटा साइंस की बात करें तो इसकी वन लाख सेवेंटी है। सी एस सी इसका सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट वन सेवेंटी, इसका देख सकते हो आपकी ये वाली नहीं लगेगी, स्कॉलरशिप के बाद ये वाली आपकी लगेंगी, तो आप इनको अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो। तो यहाँ पर पर, पर सेमेस्टर देख सकते हो वन लाख नाइनटीन थाउजेंड, और यहाँ पर आप अच्छे से स्टॉप करके देख लो। बाकी यहाँ पर बात करें अब जो है इन ब्रांचेस की बात कर लेते हैं। ऊपर यार देखो बहुत सारे कोर्सेज हैं तो यहाँ पर ध्यान नहीं देना है, हमें सिर्फ ये ध्यान देना है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ हम इंजीनियरिंग की बात कर रहे हैं। सो ऑल दूसरी जो ब्रांचेस है जो ऊपर मैंने बता दी उनको हटाकर देख सकते हो, वन लाख फोर्टी आपकी यहाँ लगेगी, स्कॉलरशिप फिफ्टी परसेंट आपकी लगती है तो सेवेंटी थाउजेंड हो जाएगी। और रोबोटिक्स एंड ऑटोमेशन में एटी फाइव थाउजेंड पर सेमेस्टर हो जाएगी और ई सी ई आई ओ टी में एटी फाइव थाउजेंड हो जाएगी पर सेमेस्टर। सो अब यहाँ पर हम फाइनल, फाइनली Review के बारे में बात करते हैं और स्कॉलरशिप के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत से ऐसे ब्रांचेज हैं जिनकी पर सेमेस्टर 1.5 लाख के अराउंड भी है और कि, किसी किसी की 85-90,000 भी है। तो एक साल की अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो वो 2 लाख से लेकर 3 लाख के बीच में है, जो कि नॉर्मली किसी भी कॉलेज के अंदर देखने के लिए मिलता है। और इवन आप कोई भी कॉलेज उठा, उठाकर देख लो, मतलब जो इस लेवल के होते हैं उनकी फ़ीस, इवन बहुत प्राइवेट ऐसे कॉलेजेस हैं जिनकी इसकी इससे ज़्यादा फ़ीस है, बट यहाँ पर स्कॉलरशिप भी आपको लग रहा है, इस बात का आपको ध्यान देना है। सो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपको अभी तो स्कॉलरशिप का एग्ज़ाम देना है, इसका तो ट्राई करो यार, एडमिशन लेना ना लेना वो तो बाद का बात है, मतलब वो तो Review के बाद पता चलेगा। बट अभी जो है हमें स्कॉलरशिप टेस्ट देना है, उसमें बेटर से लेके बेस्ट टू बेस्ट परफॉर्मेंस देनी है ताकि जो है आपको स्कॉलरशिप काफ़ी ज़्यादा मिल सके। सो, आप अभी जाके अप्लाई करो, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी तक इसकी डेट एक्सटेंड हुई है और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से करते हो तो फिफ्टी पर, फिफ्टी परसेंट का आपको ऑफ मिलेगा रजिस्ट्रेशन फॉर्म में, जितना भी आपका अमाउंट लग रहा है। और कूपन भी दिया होगा, आप दोनों में से कोई भी करोगे, अगर लिंक अप्लाई करोगे तो डायरेक्ट आपका ओपन होकर आ जाएगा, वहाँ फिल कर सकते हो। और अगर आपने अप्लाई कर दिया है और फीस अभी तक सबमिट नहीं की है तो आप मेरा कूपन डाल दो, वहाँ पर आपको ऑफ मिल जाएगा फिफ्टी परसेंट का। बाकी सो, मैं ये तो नहीं बोल रहा ना अभी कि आप एडमिशन लो या ना लो, वो तो बाद की बात है, पहले आप स्कॉलरशिप टेस्ट देकर देखो, फिर आप अपने ऊपर फिर डिसाइड करना, फिर मैं आप फिर मुझसे पूछ भी लेना क्या करना चाहिए, वहाँ मैं आपको बता दूंगा। यहाँ हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। वीडियो पसंद आई या इन्फॉर्मेटिव लगी, लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ। और जो भी आपने कमेंट किया है कि मुझे इस कॉलेज में या इस कॉलेज के बारे में बता चाहिए, मतलब जानना है, तो मैं उस पर वीडियो लेकर आने वाला हूँ जल्द से जल्द, तो, तो भी सब्सक्राइब कर देना। बाकी मिलते हैं कल के एक और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।